Hello everyone, welcome back to our channel. और जो कोई भी चैनल पर नए आ रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अब चलिए आगे का वीडियो एक्सप्लेनेशन हम शुरू करते हैं। लास्ट पार्ट में हमने देखा था कि यीबो जान को देखकर कहता है, हेलो अगेन Sweetheart, जिसके बाद यीबो अपने सामने रखे चेयर की तरफ इशारा करके जान को बैठने के लिए कहता है। जो जेस्चर देखकर जान धीरे धीरे चलकर चेयर की तरफ आता है और मन में सोचता है कि वो टूट नहीं सकता, बस इसलिए कि यीबो जान के सामने है। तभी चेयर पर जेंटली बैठकर अपने लेग को क्रॉस करके जान अपना ही सलाइवा स्वॉलो करते हुए कहता है, ये तो बहुत सरप्राइजिंग है। जिस पर यीबो कहता है, हो सकता है, पर क्या यीबो ने नहीं कहा था कि वो फिर मिलेंगे? जो बात कहते हुए यीबो अपनी चेयर पर बैठ जाता है, जहां यीबो की बात सुनकर जान यीबो को देखकर पूछता है कि यीबो के कहने का क्या मतलब है, यानी ये मीटिंग कोइंसिडेंस नहीं है? जिस सवाल पर यीबो स्माइल के साथ कहता है कि अगर यीबो कहेगा कि ये बस एक कोइंसिडेंस ही है तो भी जान यीबो पर यकीन नहीं करेगा। करेगा क्या? जो यीबो की बातें सुनकर जान अपनी ब्रीदिंग को नॉर्मल रखते हुए सोचता है कि क्या यीबो ने मीटिंग जानबूझकर इंटेंशनली की है? क्या ये मीटिंग यीबो ने ही प्लान की है? तभी यीबो वो बोलता है जो जान के दिमाग में था, मैंने ही मिस्टर लिउ हाइक्वान को वोंग एडवर्टाइजिंग कंपनी में कॉल करने को कहा था जान, क्योंकि अगर सिर्फ हाइक्वान को हमारी कंपनी के लिए एडवर्टाइजिंग कंपनीज सिलेक्ट करनी होती तो वो बस बड़ी कंपनी से ही बात करता। जहां यीबो की बात से इंसल्टेड फील करके जान गुस्से में भड़कता हुआ लेकिन कंट्रोल्ड टोन में कहता है कि उनकी वोंग एडवर्टाइजिंग कंपनी भी छोटी कंपनी नहीं है। जिस पर यीबो कैजुअल टोन में कहता है कि हो सकता है, लेकिन फिर भी जान की कंपनी बाकी सभी बड़ी कंपनीज के सामने कुछ भी नहीं है। जो बात सुनते ही जान गरजते हुए कहता है कि यीबो की बातों से लग रहा है कि जान की कंपनी बायो नेचर के स्टैंडर्ड को मीट नहीं कर पाएगी, तो फिर यीबो ने उन्हें कॉल करके ये जॉब ऑफर क्यों की है? जिस पर यीबो कहता है क्योंकि यीबो को जान की एबिलिटी पर यकीन है। जो बात सुनते ही जान अपने लेग को अनक्रॉस्ड करके कहता है कि तो फिर उन्हें सिर्फ बिजनेस की ही बातें करनी चाहिए। जिसके बाद अपना बैग टेबल पर रखकर उसमें से एक फोल्डर निकालकर जान यीबो को देते हुए कहता है कि ये कैंपेन का प्रपोजल है, यीबो इसे स्टडी कर सकता है। पर यीबो फोल्डर को टच तक नहीं करता, बल्कि अपनी सीट से उठते हुए पूछता है कि जान कॉफ़ी लेगा या जूस। जो पूछते हुए यीबो अपने केबिन में रखे पर्सनल फ्रिज की तरफ जाता है तो जान, जिसका गला बुरी तरह से सूख रहा था, वो सिर्फ पानी मांगता है। जो सुनकर यीबो अम्यूज्डली स्माइल के साथ कहता है कि जान को नेचुरल चीज़ें अच्छी लगती हैं।
जहां जान यीबो के फेस की तरफ देखना अवॉइड करता है, क्योंकि इन तीन सालों में यीबो की एज तीन साल बढ़ने के साथ साथ उसकी हैंडसमनेस भी बढ़ गई थी और जान को फील हो रहा था कि आज भी पहले की तरह यीबो की स्माइल देखकर जान के टमी में बटरफ्लाई सी उड़ रही थी। तभी यीबो से पानी का ग्लास लेकर जान थैंक यू कहता है और पूछता है कि जान को तो लगा था कि यीबो अभी भी आर्क फार्मास्यूटिकल्स के साथ ही है, जिस सवाल पर यीबो कहता है कि वो अभी भी उसी कंपनी में है, बायो नेचर चाइना उनकी सब्सिडरी कंपनी है। तो यीबो यहाँ हफ्ते में बस एक बार ही आता है और बाकी टाइम आर्क फार्मास्यूटिकल्स में ही रहता है। जो रिस्पॉन्स पाकर जान ओके में अपना सिर हिलाकर पूछता है कि तो फिर उसके प्रपोजल को यीबो चेक करने वाला है या मिस्टर लियो हाइक्वान, जिस पर इस बार भी जान के काम की बात को इग्नोर करते हुए यीबो पूछता है कि जान आज भी शियाओ सरनेम क्यों यूज़ करता है, जिस सडन क्वेश्चन से जान शॉक्ड रह जाता है और फौरन जवाब नहीं दे पाता। तभी जान को खामोश देखकर यीबो आगे कहता है कि क्या ऐसा इसलिए है क्योंकि जान दोबारा खुद को सिंगल दिखाना चाहता है, तो क्या ये थोड़ा जल्दी नहीं है जान के लिए कि वो अपने लिए दूसरा पार्टनर ढूंढे, या फिर जान को कोई और ऑलरेडी मिल चुका है? क्योंकि अगर यीबो गलती नहीं कर रहा तो यीबो को गए ज़्यादा टाइम भी नहीं हुआ था कि जान ने उसे ऑलरेडी रिप्लेस्ड कर दिया था। जो पूरी बात सुनकर जान की आंखें शॉक्ड से बड़ी हो जाती है और उसकी पकड़ आर्म रेस्ट पर कस जाती है। लेकिन जान फौरन खुद को नॉर्मल करके यीबो से कहता है कि वो यीबो के पास अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में बातें करने नहीं आया है। लेकिन इस बार भी जान की बात को इग्नोर करके यीबो आगे पूछता है, जिस आदमी से तुमने शादी की तुम उससे कब मिले थे जान? मैंने सुना था कि शादी से पहले ही वो आदमी तुम्हारे घर में रह रहा था। जहां अपने गुस्से को दबाते हुए यीबो आगे पूछता है, क्या वो मेरे से ज्यादा बेटर किसर था? क्या उसने तुम्हारे साथ वो सब? कि तभी जान गुस्से में अपनी चेयर से उठते हुए ऑलमोस्ट चीखते हुए कहता है, फॉर हेवन सेक यीबो, जो कुछ भी हमारे बीच में था वो बहुत पहले ही खत्म हो चुका है। मुझे तो समझ नहीं आ रहा कि तुम बार बार वही सब बातें क्यों कर रहे हो। प्लीज़ अगर तुम एड कैंपेन के बारे में बात नहीं करना चाहते हो तो मैं वापस जा सकता हूँ और अपनी नेक्स्ट मीटिंग मिस्टर हाइकवान के साथ फिक्स कर लूँगा मैं। जो बात पूरी करके जान वापस अपनी चेयर पर बैठ जाता है और दोनों ही खामोश हो जाते हैं। तभी एक पल के बाद यीबो जान से कहता है कि वो ये कैंपेन जॉब जान को दे रहा है और यीबो को जान का प्रपोजल देखने की ज़रूरत नहीं है। जो सुनकर जान हैरान होकर पूछता है कि क्या यीबो एक बार भी जान का काम देखना नहीं चाहेगा? तो यीबो कहता है कि जान हमेशा से ही अपने काम में अच्छा रहा है। माना जान ने पर्सनली यीबो को बहुत ज़्यादा फेल साबित किया है, लेकिन यीबो को यकीन है कि जब बात काम की हो तो यीबो के पास जान को क्रिटिसाइज करने जैसा कुछ नहीं होगा।
जो बात सुनकर जान मन में सोचता है कि यीबो कितना कॉम्प्लेक्स पर्सन है और इस बात का क्या मतलब है कि जान ने यीबो को फेल साबित किया है। जहां जान इस बात पर ध्यान तो देता है पर ज़्यादा इस बारे में ना सोचकर अश्योरेंस के साथ कॉन्फिडेंटली कहता है कि जान को यकीन है कि उसका काम किसी भी और कंपनी के काम से बेटर ही होगा, लेकिन फिर भी क्या यीबो को एक बार उसके काम को स्टडी नहीं कर लेना चाहिए? जिस पर यीबो कहता है कि जान ने तो खुद ही रीज़न दे दिया है कि यीबो को जान का काम क्यों देखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जान सच में किसी से भी ज़्यादा बेटर है। जो रिस्पॉन्स पाते ही जान अपने फोरहेड को मसाज करते हुए दोबारा पानी पीता है। तो यीबो आगे कहता है कि वो बाकी डिटेल्स के बारे में जान से उसके ऑफिस में डिस्कस करेगा। जो बात सुनकर जान जल्दी में कहता है कि मिसेस वोंग यीफई इस कैंपेन के बारे में यीबो से डिस्कस करके ग्लैड फील करेंगी। जो जान की बात सुनकर यीबो के फेस पर एक स्माइल आ जाती है जो यीबो की आंखों तक नहीं पहुंचती और वो जान को देखकर कहता है कि इस बात पर यीबो को थोड़ा डाउट है कि मिसेस वोंग इस बारे में कुछ ज़्यादा डिस्कस कर पाएंगी। यीबो मिसेस वोंग की कंपनी में पैसा दे रहा है और क्या जान ने ठीक से नहीं सुना कि यीबो सिर्फ जान के साथ ही इस एड कैंपेन के बारे में डिस्कस करना चाहता है। इसलिए अब से जब तक ये प्रोजेक्ट पूरा नहीं होता यीबो जान के साथ ही इस प्रोजेक्ट को लेकर बात करेगा। तो अब जान को प्रोजेक्ट पूरा होने तक यीबो के साथ डील करना ही पड़ेगा। जो बात सुनते ही एयर कंडीशनर रूम में भी जान को हॉट फील होने लगता है और माथे पर उसके हल्का सा पसीना आने लगता है, ये सोचकर कि प्रोजेक्ट कंप्लीशन तक यीबो का जान की लाइफ में पूरा एक्सेस रहेगा, जो जान के लिए डेंजरस हो सकता है, जान और युवान दोनों के लिए। कि तभी यीबो आगे कहता है कि जान इस प्रोजेक्ट पर यीबो की कंडीशन के लिए मना भी नहीं कर सकता है, क्योंकि ये प्रोजेक्ट जान की कंपनी में बहुत पैसा लेकर आने वाला है। जहां यीबो की बातों में जान एक अनक्लियर थ्रेट साफ फील कर पाता है और जान फौरन कहता है कि उसे नहीं लगता कि जान की कंपनी को इस कॉन्ट्रैक्ट की ज़रूरत है। जो कहते ही जान अपना प्रपोजल फोल्डर उठाकर अपने बैग में रख लेता है, जिसके लिए यीबो भी जान को नहीं रोकता और उठकर जान के पास वाली चेयर पर आकर बैठकर जान के पैरों को अपने पैरों के बीच में लॉक कर लेता है, जिस पोजीशन की वजह से वो दोनों ही इस वक्त एक दूसरे के बहुत करीब थे। तभी यीबो डीप और कोल्ड वॉइस में कहता है, इस प्रोजेक्ट के लिए तुम डिसाइड नहीं कर सकते हो Sweetheart, और अब तो तुम बैकआउट भी नहीं कर सकते हो, क्योंकि मुझे यकीन है कि मिसेस यीफई इसके लिए अग्री नहीं होंगी, क्योंकि मैंने पता किया है कि तुम्हारी कंपनी बैंकरप्ट होने वाली है और ये प्रोजेक्ट तुम्हारी कंपनी को बैंकरप्सी से बचा सकता है। बायो नेचर चाइना अब तुम्हारी कंपनी की लाइफ लाइन है Sweetheart. जो पूरी बात सुनकर जान शॉक्ड रह जाता है, क्योंकि उसे इस बारे में कुछ भी पता नहीं था और जान सोचता है कि शायद इसीलिए आंट यीफई ने जान पर प्रेशर दिया था कि उसे ये कॉन्ट्रैक्ट हासिल करना ही होगा।
कि तभी जान को चुप देखकर यीबो आगे कहता है कि जान जॉब से रिजाइन करने के बारे में भी ना सोचे, क्योंकि जान के बिना यीबो ये कॉन्ट्रैक्ट वोंग एडवर्टाइजिंग को कभी नहीं देगा। और अगर ऐसा हुआ तो मिसेस वोंग यीफई की कंपनी और ज़्यादा बड़े खतरे में पड़ सकती है। वहीं अब यीबो मिसेस वोंग यीफई को उनके कनेक्शंस तक यूज़ करने नहीं देगा, क्योंकि अब से यीबो जान को हर जगह फॉलो करेगा। तो बात यीबो बहुत कॉन्फिडेंटली कहता है, जिस बात को सुनकर जान सॉफ्टली पूछता है कि आखिर यीबो ऐसा क्यों कर रहा है। जो सवाल पूछकर जान अपनी चेयर को यीबो से दूर ले जाने की कोशिश करता है, लेकिन यीबो जान की चेयर के आर्म रेस्ट को पकड़कर चेयर को अपनी तरफ खींचकर डीप वॉइस में कहता है, मैं तुम्हें वापस पाना चाहता हूँ जान, लेकिन इस बार मैं तुम्हारी किसी बात के लिए कर्जदार नहीं रहूँगा। तुम दोबारा मेरी बाहों में वापस आओगे जैसा भी मैं चाहूँगा मेरे तरीके से, क्योंकि तुम पर मेरा उधार है जो तुम्हें अब चुकाना है। जहाँ यीबो की बात सुनकर और यीबो को अपने इतने करीब देखकर जान डर जाता है और यीबो की आंखों में गुस्सा देखकर जान कुछ कह भी नहीं पाता, लेकिन पता नहीं क्यों जान गुस्से के अलावा भी यीबो की आंखों में कुछ और भी देख पाता है, जो यीबो की आंखें जान की बॉडी पर थी। और जान फील कर पाता है कि यीबो तेज तेज ब्रीदिंग्स ले रहा था, जो गुस्से की वजह से नहीं बल्कि पैशन की वजह से थी। कि तभी अचानक यीबो जान के नेक को पकड़ लेता है, जो देखकर जान प्लीडिंग टोन में यीबो से जान को छोड़ने के लिए कहता है। तभी अचानक यीबो झटके से जान की स्विवेल चेयर को दूर कर देता है, जहां अगर जान फौरन टेबल को नहीं पकड़ता तो उसकी चेयर दूर चली जाती या फिर गिर जाती। तभी यीबो अपनी चेयर से उठते हुए कहता है कि जान अब फौरन यहाँ से चला जाए, इससे पहले कि यीबो भूल जाए कि जान यीबो के ऑफिस में है। जो बात सुनते ही जान सुपर स्पीड से अपना बैग उठाकर केबिन से बाहर भाग जाता है और बाहर आकर गहरी सांस भरता है, क्योंकि जान रोना नहीं चाहता था, लेकिन फिर भी आंसू जान की आंखों से बह ही जाते हैं। जहां अपने आप को नॉर्मल करने के लिए जान फौरन कंपनी के रेस्ट रूम की तरफ चला जाता है। वहीं दूसरी तरफ यीबो थक कर अपनी चेयर पर बैठकर अपना सिर पीछे की तरफ चेयर पर रखकर अपनी आंखें बंद करके पुरानी बातों को याद करने लगता है। फिर अचानक अपने ड्रॉर से एक चीज़ निकाल कर देखता है, फिर उस गोल्ड चेन को अपनी उंगली में लपेटकर उससे खेलते हुए अपने मन में कहता है, तुम आज भी बिल्कुल पहले जैसे हो जान। मुझे लगा था कि तुम अपना इनोसेंस खो चुके हो, पर तुम आज भी उतने ही इनोसेंट और भोले लगे, या फिर तुम एक बहुत अच्छे आर्टिस्ट हो। तुम्हारी आंखों में मैंने आज भी डर देखा और तुम्हें कांपते हुए पाया, बिल्कुल वैसे ही जब मैंने तुम्हें पहली बार किस किया था और तुम कांप गए थे। ठीक वही डर तुम्हारी आंखों में आज देखा जैसा उस रात देखा था जिस रात मैंने तुम्हारी वर्जिनिटी तुमसे ले ली थी।
वहीं आज भी तुम मुझे उसी डिज़ायर के लिए कांपते हुए दिखे। जो सब बातें अपने मन में कहते हुए यीबो उसी गोल्ड चेन को देखता रहता है जो यीबो ने जान को दिया था। वहीं दूसरी तरफ जान को पता ही नहीं चला कि वो कैसे यीबो की कंपनी से बाहर आकर टैक्सी में बैठा, जिसमें बैठकर जान कांपते हुए सोचता है कि उसे लगा था कि वो इन तीन सालों में एक स्मार्ट और मजबूत इंसान बन चुका है, लेकिन जान का अपने लिए ऐसा सोचना आज जान की बेवकूफ़ी साबित हुई। जान आज तक बाकी सभी आदमियों से अपना डिस्टेंस बनाकर रख पाया, जहां कई लोगों ने जान के दिल को पाने की कोशिश की थी पर एट लास्ट हार ही गए थे, क्योंकि कोई भी जान का क्रिएट किया प्रोटेक्टिंग शील्ड तोड़ ही नहीं पाया था। लेकिन यीबो के साथ ऐसा नहीं था। यीबो के सामने जान आज भी बहुत कमज़ोर था, जिस बात का पता जान को अपने भाई की शादी में यीबो से मिलने के बाद चल जाना चाहिए था। जो सारी बातें सोचते हुए जान सीधे अपने कॉन्डो में जाता है और कॉल करके आंट यीफई को बता देता है कि उन्हें प्रोजेक्ट मिल चुका है। जिसके बाद जान युवान को लव कहकर पुकारते हुए अपने पास बुलाता है और युवान के पास आते ही जान युवान को गोद में उठाकर टाइटली हग कर लेता है, जिस पर युवान अपने बेबी वॉइस में टूटे फूटे शब्दों से कहता है कि वो सांस नहीं ले पा रहा। जो सुनकर जान हंसते हुए सॉरी लव कहकर अपना हक ब्रेक करके कहता है कि अब जान पूरा दिन युवान के साथ ही बिताएगा। जो बात सुनकर युवान हंस पड़ता है, जहां जान युवान को देखकर मन में सोचता है कि युवान यीबो की तरह दिखता है। क्या होगा अगर कल वो कभी एक दूसरे के सामने आए तो? क्या होगा अगर कल युवान ने बड़े होकर अपने डैड के बारे में पूछा तो? जान तब क्या जवाब देगा? इन सब सवालों के जवाब जान ढूंढ ही नहीं पा रहा था। वहीं नेक्स्ट डे जान ऑफिस जल्दी जाता है। वहां जाकर मिसेस यीफई को ग्रीट करते ही मिसेस यीफई पूछती है कि जान ने अपने मीटिंग के बारे में पूरी बात ही नहीं बताई थी, आखिर इतनी आसानी से उन्हें ये प्रोजेक्ट कैसे मिल गया? जो पूछकर अगले ही पल मिसेस यीफई हैप्पीली कहती है कि उन्हें ज़रूर जान का टैलेंट दिख गया होगा और जान के प्रपोजल को सिलेक्ट कर लिया होगा। जिसके बाद मिसेस यीफई जान को इस प्रोजेक्ट को कंपनी में लाने के लिए थैंक यू कहती हैं और बताती हैं कि रिसेंटली उनकी कंपनी थोड़ा स्ट्रगल कर रही है और इस प्रोजेक्ट की उनकी कंपनी को बहुत ज़रूरत थी। और बात सिर्फ पैसों की ही नहीं है, ये वोंग एडवर्टाइजिंग कंपनी ही मिसेस यीफई के जीने की एक वजह है। जो सुनकर जान को मिसेस यीफई के लिए पिटी फील होता है, क्योंकि अपने हस्बैंड के डेथ के बाद से ही उन्होंने इस कंपनी में अपना सब कुछ डिवोट कर दिया था, जहां डेरेन ने यूएस में रहने का डिसाइड किया था, जिसकी वजह से मिसेस यीफई के पास और कोई साथ देने वाला नहीं था। वहीं डेरेन की वजह से जान पर मिसेस यीफई का एक बहुत बड़ा एहसान भी था, जिसकी वजह से जान मिसेस यीफई को प्रॉब्लम में नहीं देख सकता था। तभी मिसेस यीफई की बातों पर जान सॉफ्ट टोन में कहता है कि उनकी कंपनी बैंकरप्ट कभी नहीं होगी। इस बायो नेचर चाइना प्रोजेक्ट के अलावा फ्यूचर में भी उन्हें बहुत सारे प्रोजेक्ट्स मिलेंगे।
जिस पर मिसेस यीफई स्माइल के साथ कहती है कि उन्हें जान पर यकीन है कि तभी उनके केबिन के डोर पर नॉक होता है और जैसे ही दोनों पलट कर डोर की तरफ देखते हैं तो वहाँ यीबो खड़ा था, जो दोनों को देखकर स्माइल के साथ गुड मॉर्निंग कहता है। जहाँ यीबो को देखते ही जान की हार्ट बीट्स तेज हो जाती है और वो भी कांपती आवाज़ में यीबो को हेलो यीबो कहता है। तभी जान यीबो को बैठने का कहकर मिसेस यीफई से कहता है, आंट यीफई, ये मिस्टर वोंग यीबो हैं, बायो नेचर चाइना कंपनी के एमडी। जिस प्रॉपर इंट्रोडक्शन के बाद मिसेस यीफई स्माइल के साथ यीबो से हैंडशेक करके ग्रीट करती है, जिसके बाद यीबो स्माइल के साथ कहता है कि वो इतनी मॉर्निंग में आने के लिए सॉरी है, लेकिन जान कल यीबो के पास अपना प्रपोजल देना ही भूल गया था। जो बात कहकर यीबो जान की तरफ देखता है, जो यीबो को ही हैरानी से वाइड आईज के साथ देख रहा था। वहीं यीबो की बात सुनकर मिसेस यीफई भी हैरानी से पूछती है कि क्या कहा, जान प्रपोजल देना भूल गया, इसका मतलब मिस्टर वोंग ने प्रपोजल अभी तक देखा तक नहीं है। जिस पर यीबो हल्का सा अपना सिर नॉट करता है। जो रिस्पॉन्स पाकर मिसेस यीफई हैरान होकर आगे पूछती हैं कि अगर मिस्टर वोंग ने प्रपोजल रिव्यू ही नहीं किया तो ये कॉन्ट्रैक्ट उन्हें कैसे दे दिया। जिस सवाल पर यीबो स्माइल के साथ कहता है कि शायद मिसेस यीफई जानती नहीं है, लेकिन शियाओस और वोंग्स फैमिलीज बहुत सालों से आपस में फ्रेंड्स हैं, तो जान और यीबो एक ही टाउन से है और एक दूसरे को बहुत अच्छे से जानते हैं, इसलिए यीबो ऑलरेडी जानता है कि जान अपने काम में कितना अच्छा है। जो सारी बातें सुनकर जान अपने मन में यीबो को कर्स करते हुए कहता है कि यीबो कितना कमीना है। वहीं यीबो की बातों से हैरान होकर मिसेस यीफई कंफर्म करते हुए पूछती है, तो इसका मतलब मिस्टर वोंग ने ये प्रोजेक्ट उन्हें शियाओस और वोंग्स की दोस्ती की वजह से दी है। जिस पर यीबो हाँ में अपना सिर हिलाकर आगे पूछता है कि क्या अब वो जान का प्रपोजल देख सकता है ताकि वो सब कुछ आइडियाज़ आपस में डिस्कस कर सके। जिस पर मिसेस यीफई जान से पोलाइट टोन में प्रपोजल मिस्टर वोंग को देने का कहकर यीबो से पूछती हैं कि क्या वो कॉफ़ी लेगा या जूस। इस पर यीबो कॉफ़ी कहता है, जिसे ऑर्डर देने के लिए मिसेस यीफई जैसे ही इंटरकॉम उठाने लगती है, एक बार रुककर यीबो और जान की तरफ देखती हैं, जहां दोनों के ही बीच एक टेंशन को फील करके मिसेस यीफई यीबो से कहती हैं कि वो खुद बाहर जाकर चीज़ें फिक्स करती हैं। जो कहते ही मिसेस यीफई रूम से बाहर चली जाती है, जिसके जाते ही जान गुस्से में यीबो से कहता है कि यीबो ने झूठ क्यों बोला और जान को आंट यीफई के सामने बेवकूफ़ साबित क्यों किया। अब आंट यीफई जान से बहुत सारे सवाल करेंगी।
जिस पर यीबो अपने कंधे उचकाते हुए कहता है कि तो फिर जान अपनी आंट यीफई को सच बता दे कि जान यीबो का बड़ा सा उधार चुकाकर उनकी कंपनी की हेल्प कर रहा है। जो बात सुनते ही जान प्रपोजल फ़ाइल को यीबो के सामने टेबल पर फेंकते हुए पूछता है कि आखिर यीबो किस उधार की बात बार बार कर रहा है, क्योंकि उन दोनों के बीच जो कुछ भी था वो बहुत पहले ही खत्म हो चुका है। वहीं जान ने यीबो के साथ आज तक कभी कुछ गलत नहीं किया, तो इसलिए जान किसी चीज के लिए यीबो का कर्जदार नहीं है और वो तो समझ ही नहीं पा रहा कि आखिर यीबो किस उधार की बात किए जा रहा है। जहां जान की बात पूरी होते ही यीबो जान को फौरन दीवार पर पिन करके शार्प टोन में कहता है कि जान अपना नाटक बंद करे। यीबो जानता है कि जान इसमें बहुत अच्छा है। जहां यीबो को अपने इतने करीब पाकर जान प्लीडिंग टोन में कहता है कि यीबो प्लीज बैठ जाए, क्योंकि जान को फील हो रहा था कि वो कभी भी रो सकता है। वहीं जान का रिएक्शन पाकर यीबो पूछता है कि आज भी जान पर यीबो का वही पहले वाला सेम अफेक्ट होता है, है ना? जो सवाल पूछकर यीबो वायलेंटली जान के नेक को पकड़कर अपनी तरफ खींचता है। जहां जान अगर इस बात का ध्यान नहीं रखता कि वो ऑफिस में है तो वो यीबो पर चिल्ला पड़ता, लेकिन तभी इससे पहले कि जान अपना मुंह खोलकर यीबो से कुछ कहता, यीबो जान के लिप्स को अपने लिप्स से कवर कर देता है और जान को वैसे ही वायलेंटली किस करता है जैसा यीबो ने नदी के किनारे जान को किया था। वहीं जान यीबो के साथ स्ट्रगल करना चाहता था पर कर नहीं पाता, क्योंकि अपने मिक्स्ड इमोशंस के चलते जान खुद को पैरालाइज्ड सा फील कर रहा था, जहां यीबो का ग्रेट इफेक्ट जान की बॉडी पर हो रहा था। कि तभी अचानक यीबो के किसिंग का तरीका चेंज हो जाता है और वो जान को सॉफ्टली और टेंडरली किस करने लगता है, मानो यीबो किसी क्रिस्टल को किस कर रहा हो जो हल्का सा ज़्यादा प्रेशर देने से टूट सकता है। तभी यीबो अचानक जान को किस करना बंद कर देता है, जैसे ही उसे एक सॉल्टीनेस का टेस्ट फील होता है, जो आंसू जान की आंखों से बह रहे थे। जहां जान का आंसू फील करके जान से अलग होते हुए यीबो गुस्से में पूछता है, डैम यू जान, तुमने आखिर किसी और से शादी क्यों की? जो सवाल पूछते हुए इस बार यीबो अपनी कड़वाहट नहीं छुपाता, लेकिन यीबो के सवाल पर जान यीबो को देखकर सेम सवाल करता है, क्यों? तुम क्यों पूछ रहे हो? ओ गॉड, तुम कितने अनफेयर हो यीबो, कितने अनफेयर हो। जो कहते ही जान रो पड़ता है। तो फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो एक्सप्लेनेशन मैं यहीं रोकती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आपको आज का ये वीडियो एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा। वैसे तो I don't know friends, मुझे नहीं पता, मैं बोल तो देती हूँ कि शायद आपको पसंद आया होगा, लेकिन मुझे सच में नहीं पता कि आपको पसंद आता भी है या नहीं, क्योंकि उसके अकॉर्डिंग मुझे आपके लाइक्स और व्यूज़ नहीं मिलते।
पर एनीवे एटलीस्ट जो हमेशा देखकर लाइक करते हैं उनके लिए ही सही, उन्हें तो पसंद आता है ना। और मैं खुश हूँ कि मैं अपने सिलेक्टेड एफ एफ्स आप सबके साथ शेयर कर पाती हूँ। तो प्लीज़ जिनको भी ये वीडियो एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो वो प्लीज़ इस पर लाइक दीजिएगा और अपने कमेंट्स भी शेयर कीजिएगा। वहीं जो कोई भी न्यू इस चैनल पर आ रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को हिट करना मत भूलिएगा, ताकि मेरे हर लेटेस्ट वीडियो अपलोड की नोटिफिकेशन आप सब तक फ़ौरन पहुंच सके। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं जल्द मिलूंगी आप सबसे नेक्स्ट वीडियो अपलोड के साथ। तब तक के लिए बाय।